हेलो एवरीवन, दोस्तों फाइनली कल आप सभी का Examination होगा। आप सभी के बीच कुछ इम्पोर्टेंट बातें डिस्कस करने आया हूं, आप इसको गौर से सुनिएगा, साथ ही साथ ध्यान में ज़रूर रखिएगा। पहला पॉइंट्स, आप सभी कोशिश कीजिएगा कल अपने Examination सेंटर पे समय से पहले ज़रूर पहुंच जाए, क्योंकि अब हर एक छोटे बड़े सिटी में ट्रैफिक का सिचुएशन देखना पड़ जाता है। इतना ही नहीं, गर्मी भी काफ़ी पड़ रही है। अगर ट्रैफिक में फंस जाते हो तो गर्मी के कारण आपका तबीयत भी ख़राब हो सकता है, या फिर ट्रैफिक में फंसने के कारण आप लेट भी हो सकते हो। इसीलिए कोशिश कीजिएगा समय से एक से दो घंटा पहले सेंटर पे ज़रूर पहुंच जाए। समय से पहले पहुंच जाओगे तो बेनिफिट ये भी होगा कि आप वहां पे जाकर के भी एक बार हर एक क्वेश्चन का बढ़िया से रिवीजन कर लोगे, और जब आप करेंट पढ़े रहोगे और एग्ज़ाम सेंटर में बैठोगे तो याद भी आपको सारा कुछ रहेगा। इसीलिए समय से पहले सेंटर पे पहुंच जाइएगा, हर एक समरी को एक बार रिवीजन कर लीजिएगा और Examination हॉल में बैठिएगा, बेहिचक एग्ज़ाम दीजिएगा, कोई इशू नहीं होगा। दूसरा पॉइंट, हर हाल में आप सभी स्टूडेंट्स हर एक क्वेश्चन का आंसर दे करके आना, क्वेश्चन बिल्कुल नहीं छोड़ना है। अगर आप क्वेश्चन छोड़ के आओगे फिर सॉलिड मार्क्स कट जाएगा। मान लीजिए लॉन्ग क्वेश्चन सत्रह मार्क्स का है, आपने एक क्वेश्चन का आंसर देना ही छोड़ दिया, फिर तो आपका सत्रह मार्क्स ऐसे ही कट जाएगा। एक सौ में से सत्रह मार्क्स माइनस करके उसके बाद कैलकुलेशन होगा, आप कितना लिखे हो, किस प्रकार से लिखे हो। इसीलिए हर हाल में थोड़ा कम ही सही, लेकिन हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है। साथ ही साथ टाइम मैनेजमेंट को भी ध्यान में रखना है। टाइम मैनेजमेंट का वीडियो मैं आपके बीच डिस्कस किया हूँ, सारा कुछ बताया हूँ कि एक्सप्लेनेशन वाले क्वेश्चन के लिए कितना समय लेना है, लॉन्ग क्वेश्चन के लिए कितना समय लेना है, कितने पेज में आंसर लिखना है इन दोनों प्रकार के क्वेश्चन का, तो सारा कुछ बता चुका हूँ, उसको भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट, हर हाल में कोशिश कीजिएगा बेहतर कंटेंट लिखे, ऑथेंटिक कंटेंट लिखे, गलत कंटेंट लिख करके मत आइएगा, क्योंकि आपका English Honours है, अच्छे खासे एग्जामिनर वहाँ पे बैठे होंगे जब वो कॉपी जांच रहे होंगे, गलत चीज़ें लिख करके आओगे मार्क्स नहीं मिलेगा। इसीलिए जो ऑथेंटिक कंटेंट है वो लिख करके आइएगा। मिली जुली कंटेंट लिखोगे नंबर नहीं कटेगा। मान लीजिए सवाल है आपका मैकबेथ का, सवाल पूछ रहा है कुछ और, और मैकबेथ से संबंधित आप कुछ भी आंसर लिखोगे फिर नंबर नहीं कटेगा। लेकिन सवाल है मैकबेथ का और आंसर लिख दोगे ट्वेल्थ नाइट्स का, फिर कहाँ से आपको मार्क्स मिलेगा अगर बढ़िया से जांच लेगा एग्जामिनर, बताइए। इसीलिए बेहतर कंटेंट लिखना, ऑथेंटिक कंटेंट लिखना है। साथ ही साथ गेस पेपर के लैंग्वेज से बचिएगा।
बहुत सारे स्टूडेंट्स चीट पुर्जा लेकर के जाते हैं सेंटर में। गेस पेपर का लैंग्वेज काफ़ी टफ होता है भाई। जब आप वो लिख करके आओगे, एग्जामिनर देखेगा, फिर मार्क्स नहीं देगा, एवरेज देगा। मार्क्स तो देगा लेकिन एवरेज देगा, वही पचास साठ देगा। अपने मन से लिखिएगा, हो सके तो हमारे कंटेंट से लिखिएगा, देखिएगा बहुत अच्छा मार्क्स आपको आएगा। अपने लैंग्वेज में लिखोगे, सिंपल लैंग्वेज में लिखोगे, टूटी फूटी लैंग्वेज में लिखोगे, बहुत अच्छा मार्क्स मिलेगा। गेस पेपर का लैंग्वेज टफ होता है, पढ़ने से ही पता चल जाता है कि ये गेस का लैंग्वेज है, इसीलिए बेहतर कंटेंट लिखिएगा। अगला point, hand writing. English honours का पेपर आपका है, यहाँ पे ग्रामेटिकल कंसेप्ट से ज़्यादा हैंड राइटिंग का कंसेप्ट काम करता है। अगर आपका हैंड राइटिंग अच्छा रहेगा, कंटेंट में कुछ कमी भी रहेगी तो आपको बहुत अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। इसीलिए हैंड राइटिंग पे भी मेहनत कीजिए। अभी फ़िलहाल आपके पास समय बचा है घंटों में, कुछ घंटा हैंड राइटिंग प्रैक्टिस के लिए भी निकालिए और बढ़िया से हैंड राइटिंग पे काम कीजिए। साथ ही साथ कुछ बेसिक्स ग्रामेटिकल मिस्टेक से भी बचिएगा। पंक्चुएशन, जहाँ पे जो पंक्चुएशन आए स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग आप वो पुट करना। कहीं पे क्वेश्चन है तो आप वहाँ पे फुल स्टॉप मत देना, क्योंकि ये छोटा-छोटा ग्रामेटिकल मिस्टेक है, ये भी नंबर आपका काटेगा। इसलिए इन सबसे बचिएगा। बाद बाकी ज़्यादा घबराना नहीं है। जो मैं गेस क्वेश्चन आपको दिया हूँ आप उसको बढ़िया से कर लीजिए, एक भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा। मैं अभी स्ट्रांगली कह रहा हूँ। कल आपका पेपर होगा, कल रिव्यू भी करूँगा, देखिएगा बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा। और हाँ, अगर आपको गेस पेपर बढ़िया से कवर ना हो पाए तो हर एक चैप्टर का एटलीस्ट समरी कर लीजिएगा, क्योंकि सिलेबस फिक्स है, चार ही सेक्शन आपको पढ़ना है और इन्हीं चारों से सवाल आना है। तो केवल समरी को बढ़िया से पढ़ लोगे, कोई भी सवाल आएगा समरी के अकॉर्डिंग आंसर लिख करके आओगे, बहुत अच्छा मार्क्स मिलेगा। चौदह पंद्रह मार्क्स आपको आसानी से मिल जाएगा सत्रह मार्क्स वाले सवाल में। तो जो बतलाया हूँ, जिस प्रकार से बतलाया हूँ उसको फॉलो कीजिएगा। बाद बाकी मैं ढेरों वीडियोस बनाया हूँ जिसमें हर एक छोटे बड़े पॉइंट्स के ऊपर बताया हूँ कि कैसे क्या करना है। तो आप सभी बढ़िया से एक बार रिवीजन कर लीजिए, समय से पल, समय से पहले कल सेंटर पे पहुंचिएगा और बढ़िया से एग्जाम दे करके आइएगा। Best of luck everyone.